Hello friends, welcome back to Civils Official. आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। अगर आप यूपीएससी 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो एसे का पेपर आज यूपीएससी 2021 मेंस का आयोजित करवाया गया है। तो चलिए देखते हैं इसको डिटेल में। पहले हम देख लेते हैं कि ये एसे आपको लिखने कैसे हैं और इसमें कितने क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, क्लियरली मेंशन किया गया है कि खंड ए और बी, मतलब दो सेक्शन दिया गया है और उसमें से इस दोनों सेक्शन में से आपको एक एक क्वेश्चन इसमें अटेम्प्ट करना है, जो आपको मिनिमम हज़ार से बारह सौ वर्ड के बीच में ही आपको लिखना है। ऐसा नहीं कि पेन को पकड़े और कॉपी कॉपी मिल गया, कुछ भी लिखते चले गए और वर्ड्स लिमिट पे ध्यान नहीं दिए, तो ये भी आपको असर करेगा। और क्वेश्चन का डिमांड क्या है इसको भी समझना काफ़ी ज़रूरी है। ये टोटल पेपर ढाई सौ नंबर का होता है, एक सौ पच्चीस नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा आपका, जो आपको एक सेक्शन में से अटेम्प्ट करना है। सेक्शन ए से एक क्वेश्चन और सेक्शन बी से एक क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें पूछा गया है कि the process of self discovery has now been technologically outsource. आत्मसंसाधन की प्रक्रिया अब तकनीकी रूप से बाह्य स्रोतों को सौंप दी गई है। अगर आप इसको अटेम्प्ट करते तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर रिप्लाई करिएगा कमेंट में कि आप कौन सा क्वेश्चन को इसमें आप अटेम्प्ट करते अगर आपको आप पेपर आज रहता तो। दूसरा क्वेश्चन है, your perception of me is a reflection of you and my reaction to you is an awareness of me. आपकी मेरे बारे में धारणा आपकी सोच दर्शाती है, आपके प्रति मेरी प्रतिक्रिया मेरा संस्कार है। ओके, नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर थ्री है, philosophy of wantlessness is utopian while materialism is a chimera. ठीक है, उसी के साथ अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आप हिंदी में खुद रीड कर लीजिएगा और इसका पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आप टेलीग्राम का लिंक जाके चेक कर सकते हैं। The real is rational and the rational is real. तो ये आपके चार क्वेश्चन थे सेक्शन ए से, और इस चार क्वेश्चन में आपको वन ही अटेम्प्ट करना था, तो इसमें से कोई भी आप एक चूज़ कर सकते थे। ये क्वेश्चन देख के आपको एक आइडिया मिलेगा कि किस तरीके से आपको एसे की तैयारी करनी है, किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ठीक है, क्वेश्चन का नेचर क्या है। नेक्स्ट चलते हैं सेक्शन बी में, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो hand that rocks the cradle rules the world. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, what is research but a blind date with knowledge. Next जो क्वेश्चन नंबर सेवन है वो है history repeat itself first as a tragedy second as a farce.
एंड जो लास्ट क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन नंबर एट है, there are better practices to be to best practices. तो ये टोटल आठ क्वेश्चन थे आपके सामने। इसको आप अच्छे से देखिए और इसको अटेम्प्ट भी करिए आप खुद से घर पे, ताकि आपको एक रफ आइडिया मिल पाए कि आप कितने कम, ओके, कितने कम टाइम में आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और फर्दर अपडेट के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। फर्दर जो भी जीएस के पेपर होंगे मैं उस कोशिश करूँगा उसको अपलोड कर दूँ चैनल पे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।